नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि पैंदी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, पैंदी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और पैंदी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं पैंदी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है, पैंदी कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बध़जमी होने पर, खती दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर पैंदी को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है। जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर पैंडी बन सकती है इसलिए अंटीबाएटिक दवाओं की वजह से यह साइड इफैक्स ना हो। इसलिए आपका डॉक्तर पैंड़ी । कैपसूल को और एंटीबाएटिक दवाओं धी लेनी की सलाह सकता है। इसके अलावा Pan D Capsule का उप्योग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है. Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है. Pan D एक brand name है. Pan D Capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है. Pan D Capsule के अंदर सौर्ट composition Pantoprajole और Domperidone होता है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि Pan D Capsule की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Pan D Capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Pan D Capsule की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुमें सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोरों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा Pan D Capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक Pan D Capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Pan D Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैल्शियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Pan D Capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार Pan D Capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है. Pan D Capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब Pan D Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Pan D Capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. ताकि ऑस्कियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए. और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की पैन D कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है. 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर पैन D कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं. पैन D कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए. पैन D कैपसूल की खुराक, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको पैन D कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं पैन D कैपसूल को ले सकती है या नहीं. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिनाओं को पैंडी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिनाओं और स्तनपान करा रही महिनाओं को पैंडी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पिहें